मच्य अफ्तार भगवान विष्णू की प्रथम अफ्तार है मच्य के रूप में अफ्तार लेकर भगवान विष्णू ने एक रिशी को सब प्रकार के जीव जन्तू एक त्रित करने के लिए कहा और प्रित्वी जब जल में डूब रही थी तब मत्से अफ्तार में भगवान ने उस रिशी की नाव की रक्षा की इसके पश्चात ब्रह्मा ने पुनह जीवन का निर्मान किया एक दूसरी मन्यता के अनुसार एक राक्षस ने जब वेदों को चुरा कर सागर की अथा गहराई में छुपा दिया तब भगवान विश्चनु ने मत्से रूप धारन करके वेदों को प्राप्त किया और उन्हें पुनह स्थापित किया मत्से अफ्तार की कथा एक बार ब्रह्मा जी की असावधानी की कारण एक बहुत बड़े दैत्य ने वेदों को चुरा लिया उस दैत्य का नाम हयग्रीव था वेदों को चुरा लिये जाने के कारण ज्यान लुप्त हो गया चारो और अज्यानता का अंधकार फैल गया और पाप तथा अधर्म का बोलबाला हो गया तब भगवान विश्णु ने धर्म की रक्षा के लिए मच्य रूप धारन करके हयग्रीव का वद किया और वेदों की रक्षा की भगवान ने मच्य का रूप किस प्रकार धारन किया इसकी विस्मय कारिनी का था इस प्रकार है कलपांत की पूर्वेक पुन्यात्मा राजा तब कर रहा था राजा का नाम सत्यवरत था सत्यवरत पुन्यात्मा तो था ही बड़े उदार हृदे का भी था प्रभात का समय था सूर्योदे हो चुका था सत्यवरत कृत्माला नदी में सनान कर रहा था उसने सनान करने के पश्चात जब करपन के लिए अंजली में जल लिया तो अंजली में जल के साथ एक छो मच्छी भी आ गई सत्यवरत ने मच्छी को नदी के जल में छोड़ दिया मच्छी बोली राजन जल के बड़े बड़े जीव छोटे छोटे जीवों को मार कर खा जाते हैं अवश्य कोई बड़ा जीव मुझे भी मार कर खा जाएगा कृपा करके मेरे प्रानों की रक्षा कीजिए सत्यवरत के हृदय में दया उत्पन हो ओठी उसने मच्छी को जल से भरे हुए अपने कमंदलू में डाल लिया तभी एक आश्चर्य जनक घटना घटी एक रात में मच्छी का शरीर इतना बढ़ गया कि कमंदलू उसके रहने के लिए छोटा पढ़ने लगा दूसरे दिन मच्छी सत्यवरत से बोली राजन मेरे रहने के लिए कोई दूसरा स्थान धून धिये क्योंकि मेरा शरीर बढ़ गया है मुझे घूमने फिरने में बड़ा कश्ट होता है सत्यवरत ने मच्छी को कमंदलू से निकाल कर पानी से भरे हुए मच्के में रख दिया यहां भी मच्छी का शरीर रात भर में ही मच्के में इतना बढ़ गया कि मच्का भी उसके रहने के लिए छोटा पड़ गया दूसरे दिन मच्छी पुना सत्यवरत से बोली राजन मेरे रहने के लिए कहीं और प्रबंध कीजिए क्योंकि मत्का भी मेरे रहने के लिए छोटा पर रहा है तब सत्यवरत ने मचली को निकाल कर एक सरोवर में डाल किया किन्तु सरोवर भी मचली के लिए छोटा पर गया इसके बाद सत्यवरत ने मचली को नदी में और फिर उसके बाद समुद्र में डाल दिया आश्चर्य, समुद्र में भी मच्छी का शरीर इतना आदिक बढ़ गया कि मच्छी के रहने के लिए वह छोटा पढ़ गया अता मच्छी पुना सत्यवरत से बोली राजन यह समुद्र भी मेरे रहने के लिए उपयुक्त नहीं है मेरे रहने की व्यवस्था कहीं और कीजिए आप सत्यवरत विस्मित हो उठा उसने आज तक ऐसी मच्छी कभी नहीं देखी थी वह विस्मय भरे स्वर में बोला मेरी बुद्धी को विस्मय के सागर में दुबो देने वाले आप कौन है मच्छी रूपधारी श्रीहरी ने उत्तर दिया राजन हयग्रीव नामक दैत्य ने वेदों को चुरा लिया है जगक में चारो और अज्ञान और अधर्म का अंधकार फैला हुआ है मैंने हयग्रीव को मारने के लिए ही मच्छी का रूप धारन किया है आज से साथवे दिन प्रिथवी प्रले के चक्रम में फिर जाएगी समुद्र उमर उठेगा भयानक रिष्टी होगी सारी प्रिथवी पानी में डूब जाएगी जल के अतिरिक्त कहीं कुछ भी दिरिष्टी गोचर नहीं होगा आपके पास एक नाव पहुँचेगी आप सभी अनाजों और वशदियों के बीजों को लेकर सब दिरिष्यों के साथ नाव पर बैठ जाएगा मैं उसी समय आपको पुनल दिखाई पूँँँगा और आपको आत्मतक्त्व का ज्यान प्रदान करूँँगा सत्यवरत उसी दिन से हरी का स्मरंग करते हुए प्रलय की प्रतीक्षा करने लगे साथवे दिन प्रलय का द्रिष्य उपस्थित हो उठा समूत भी उमर्ड कर अपनी सीमाओं से बाहर बहने लगा भयानक रिष्टी होने लगी थोड़ी ही देर में सारी पृत्वी पर जल ही जल हो गया संपूर्ण पृत्वी जल में समा गई उसी समय एक नाव दिखाई पड़ी सत्यवरत सप्त रिष्यों के साथ उस नाव पर बैठ गए उन्होंने नाव के उपर संपूर्ण अनाजों और औशदियों के बीज भी भर लिए नाव प्रलय के सागर में तैरने लगी प्रलय के उस सागर में उस नाव के अतिरेक कहीं भी कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था सैसा मत्से रूपी भगवान प्रलय के सागर में दिखाई पड़े सत्यवरत और सप्त रिषी गंद मत्से रूपी भगवान की प्रार्थना करने लगे भगवान से आत्मज्यान पाकर सत्यवरत का जीवन धन्य हो उठा। वे जीते जीही जीवन मुक्त हो गए। प्रलय का प्रकोक शांथ होने पर मत्से रूपी भगवान ने हायग्रीव को मार कर उससे वेद छीन लिये। भगवान ने ब्रमाजी को कुनह वेद दे दिये। इस प्रकार भगवान ने मत्से रूप धारंग करके वेदों का उद्धार तो किया ही, साथ ही संसार के प्रानियों का भी अमित कल्यान किया।